नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। और आज के इस वीडियो में हम कक्षा 11 का टॉपिक लेकर चल रहे हैं Torisoli prmey या बहिस्त्राव वेग। देखिए, Torisoli prmey किसके लिए लागू होगी या बहिस्त्राव वेग क्या है कि हमारे पास में एक बेलनाकार पात्र है और द्रव से भरा हुआ है, तो उसके द्रव तल से कुछ गहराई पर उस पात्र में हम एक छिद्र लेंगे और उस छिद्र से जब द्रव बाहर निकलता है तो उसका जो वेग होता है उसको हम कहते हैं बहिस्त्राव वेग। एक बार फिर से सुन लीजिए कि एक बेलनाकार पात्र है और वो द्रव से भरा हुआ है, उसके द्रव तल की ऊंचाई से जो द्रव तल जहां तक भरा है वहां से कुछ गहराई पर हम एक छिद्र लेंगे और उस छिद्र से बाहर निकलने वाले द्रव का जो वेग होगा उसको हम कहते हैं बहिस्त्राव वेग। और देखिए, टोरिसोली ने यह कहा था कि जब कोई पात्र से द्रव बाहर निकलता है अर्थात उसका जो बहिस्त्राव वेग होता है वो इस तरीके से होता है जैसे वो स्वतंत्रता पूर्वक छोड़े गए पिंड की भांति गति कर रहा हो, अर्थात बहिस्त्राव वेग का मान स्वतंत्रता पूर्वक गिर रहे पिंड के वेग के बराबर होता है। ये हम प्रूफ कर देंगे। जो Torisoli prmey है उसका स्टेटमेंट अंत में हम यहां पर पुट करेंगे। सर्वप्रथम हम फाइंड आउट कर लेते हैं बहिस्त्राव वेग का सूत्र फॉर्मूला। इसके लिए हम एक पात्र लेकर चलेंगे। देखिए, हमारे पास में एक पात्र है, जैसे ये कोई पात्र है और इस पात्र में यहां तक कोई द्रव भरा हुआ है। ये जो द्रव भरा है वो धरातल से कैपिटल एच ऊंचाई तक भरा हुआ है, इस तरीके से भरा है इसमें द्रव, और इसके द्रव तल की जो ऊंचाई है वो है कैपिटल एच। क्षितिज से इसकी जो ऊंचाई है वो है कैपिटल एच। अब यहां से आप देखेंगे कि द्रव तल से एच गहराई पर हम यहां पर ले लेंगे एक बारीक सा छिद्र, और जब ये बारीक सा छिद्र ले लेंगे तो यहां से जो द्रव है वो इस तरीके से गति करता हुआ नीचे की ओर गिरेगा। तो इसका जो भी वेग होगा उसी को ही हम कहते हैं बहिस्त्राव वेग। देखिए, यदि ये ऊंचाई h है तो इस छिद्र की क्षितिज से जो ऊंचाई है वो इस capital H minus small h रह जाएगी। देखिए, इस बहिस्त्राव वेग, यहां से जो द्रव बाहर निकल रहा है उसका वेग हम लेकर चलेंगे v।
देखिए बहिस्त्राव वेग ये v के तुल्य ही होगा, इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। इसमें भी हम बर्नौली प्रमेय का प्रयोग करने वाले हैं। बर्नौली प्रमेय का प्रयोग करते हुए बहिस्त्राव वेग फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले तो जो हमने इस डायग्राम में माना है वो लिख देते हैं। माना माना एक पात्र में पात्र में कैपिटल एच ऊंचाई तक, कैपिटल एच ऊंचाई तक रो घनत्व वाला, रो घनत्व वाला द्रव भरा है, रो घनत्व वाला द्रव भरा है, जिसके द्रव तल से, जिसके द्रव तल से स्मॉल एच गहराई पर, स्मॉल एच गहराई पर एक छिद्र है, बारीक सा छिद्र है, जिससे निकलने वाले द्रव का वेग, जिससे निकलने वाले, जिससे निकलने वाले द्रव का वेग बहिस्त्राव वेग कहलाता है, बहिस्त्राव वेग कहलाता है, बहिस्त्राव वेग कहलाता है। और जो हमें ज्ञात करना है, जो हमें ज्ञात करना है, जो हम यहां पर फाइंड आउट करना चाह रहे हैं, इसके लिए हम Torisoli prmey का जो स्टेटमेंट है वो भी प्रूफ करेंगे। तो देखिए कैसे ज्ञात करना है, उसके लिए हम बर्नौली प्रमेय का प्रयोग करेंगे। बर्नौली प्रमेय से, बर्नौली प्रमेय क्या है देख लीजिए, P1 plus half rho V1 square plus rho G H one, दाब ऊर्जा, गतिज ऊर्जा तथा स्थितिज ऊर्जा का मान नियत रहता है। तो ये बराबर होगा P2 plus half rho V2 square plus rho G H two. अब यहां पर आप देखेंगे एक एक करके हम यहां पर पुट कर रहे हैं कि जो P1 है वो है यहां पर लगने वाला दाब। तो जो P1 है, एक तो हम ले रहे हैं ये वाला सिरा, और एक लेंगे ये वाला सिरा। तो इसके ऊपर जो दाब है वो है वायुमंडलीय दाब, और इस सिरे के ऊपर भी जो दाब लगेगा वो वायुमंडलीय दाब के बराबर ही होगा। इसको हम P0 के इक्वल लिख सकते हैं। वायुमंडलीय दाब काम कर रहा है। तो ये जो वायुमंडलीय दाब जब इधर भी P0 इधर भी P0 कर, पुट कर देंगे तो दोनों तरफ से कैंसिल आउट हो जाएगा, P0 cut जाएगा दोनों तरफ से। फिर हम बात करते हैं इस वाले सिरे पर वेलोसिटी। इस वाले सिरे के ऊपर जो वेग है वो लगभग हम जीरो मान सकते हैं, क्योंकि यहां पर जो द्रव जब यहां से बाहर निकलेगा तो ये वाला जो द्रव है बहुत धीरे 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 नीचे आएगा, इसका वेग लगभग जीरो के इक्वल माना जा सकता है। दूसरा जो छिद्र है, छिद्र पर जो वेग है वो हमने v माना है, तो ये जो v2 है वो v है जो कि बहिस्त्राव वेग है, बहिस्त्राव वेग होता है। फिर हम बात करते हैं h1 की, तो यहां पर आप देखेंगे h1 है इस तल की क्षितिज से ऊंचाई जो कि कैपिटल H है। और फिर बात करते हैं h2 की, तो इस छिद्र की क्षितिज से जो ऊंचाई है वो है capital H minus small h। तो ये h1 और h2 के मान होंगे। इन सब की वैल्यू हम बर्नौली प्रमेय में पुट कर देंगे तो हमें क्या मिल रहा है, देखिए P1 की जगह P0 plus ये हो गया zero plus rho g capital H बराबर P2 की जगह हो गया P0 plus half rho V square plus rho g H2 की जगह हो गया capital H minus small h। यहां से P0 से P0 cancel हो जाएगा, रो जी कैपिटल H रह गया, इधर हाफ रो वी स्क्वायर रह गया, प्लस इसको इधर गुणा कर दीजिए रो जी कैपिटल H, इसको अंदर गुणा कर दीजिए तो माइनस में रो जी स्मॉल एच, ये भी कट जाएगा क्योंकि दोनों सेम ही है। यदि इसको इधर लाएंगे तो ये माइनस में आ जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। इसको बराबर के इस तरफ ले आइए तो ये प्लस में हो गया रो जी स्मॉल एच, ये वाला लेकर आ रहे हैं, ये कट ही गए हैं, तो half rho V square, rho से रो कैंसिल हो गया, दो इधर गुणा कर देंगे तो टू जी एच बराबर आ गया हमारे पास में वी स्क्वायर, और वी बराबर आ गया है अंडररूट में टू जी एच। ये हमारे पास में आ गया है बहिस्त्राव वेग। और देखिए बहिस्त्राव वेग का मान आया है अंडररूट में टू जी एच। तो किसी पात्र से निकलने वाले द्रव का जो बहिस्त्राव वेग होता है वो इस भांति होता है जैसे वो कोई स्वतंत्रता पूर्वक गिर रहे पिंड का वेग हो। तो यही है Torisoli prmey का स्टेटमेंट। तो देखिए मैं यहां पर पुट भी कर देता हूं Torisoli prmey क्या है।
Torisoli prmey कि बहिस्त्राव वेग का मान किसी स्वतंत्रता पूर्वक गिर रहे पिंड के वेग के समान होता है। तो किसी पात्र के छिद्र से छिद्र से निकलने वाले निकलने वाले द्रव का बहिस्त्राव वेग बहिस्त्राव वेग स्वतंत्रता पूर्वक गिर रहे स्वतंत्रता पूर्वक गिर रहे पिंड के वेग के वेग के समान होता है। तो दोस्तों ये है Torisoli prmey. तो Torisoli prmey हमें ये बताती है कि जब कोई लिक्विड किसी पात्र के छिद्र से बाहर निकलता है तो उसका वेग इस तरीके से होगा जैसे वो कोई स्वतंत्रता पूर्वक पिंड स्वतंत्रता पूर्वक गिर रहे पिंड के समान हो। तो दोस्तों ये थी Torisoli prmey और ये था बहिस्त्राव वेग का व्यंजक। आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।